हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल बच्चों के लिए एक बहुत ही सुंदर design लेकर आई हूँ। आज मैं आपको design बनाना सिखाऊँगी कि ये design कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये design बनाने में बहुत ही आसान है, इसे न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस design को बनाने के लिए आपको 10 के मल्टीपल फंदे लेकर 3 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये design आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 10 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 10 फंदे गिन लीजिए, फिर से 10, फिर से 10, बार बार 10-10 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके 3 फंदे होने चाहिए। ये design सीधी साइड से शुरू होता है, 8 सिलाइयों का design है और 16 सिलाइयों में कंप्लीट होता है। तो चलिए इस design को बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस design को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 43 यानी 43 फंदे, 10 के मल्टीपल करके और 3 फंदे एक्स्ट्रा। जो design की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बनाना बता रही हूँ। तो आप अपने sweater जैकेट के लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद अगर फंदे बढ़ाने हों तो उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से आप design को शुरू कीजिए। अब जो पहली सिलाई यहाँ से शुरू हुई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ, तो ध्यान से देखिएगा कि पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा हम यहाँ पर सीधा बनाएँगे। अब यहाँ से हमारा design शुरू होगा। तो देखिए, धागा अपनी तरफ करके लपेट कर एक जाली बनाएँगे, फिर हम 9 फंदे उल्टे बुनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और ये 9। धागा अपनी तरफ रहे और एक फंदे को हम सीधा बना देंगे। स्टार्टिंग के 2 फंदे एज स्टिच, एक सीधा, इन दो को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा 10 फंदे का जो design बना, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। इस design में पहले जाली से फंदे बढ़ेंगे और इसके सातवीं सिलाई पर फंदे कम होंगे। तो आप पूरी सिलाई ध्यान से देखिएगा। धागा अपनी तरफ करेंगे, दोबारा से हमारा design शुरू हो रहा है। लपेट कर एक जाली बना देंगे और 9 फंदे उल्टे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और ये 9। धागा अपनी तरफ रहे और एक फंदा सीधा बनाएँगे। तो दोबारा से हमने 10 फंदे का design बनाया, फिर से इसी को रिपीट करना है। लपेट कर एक जाली बनाएँगे और 9 फंदे उल्टे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और ये 9। धागा अपनी तरफ ही रहे और एक फंदा हम सीधा बना देंगे। फिर से इसी design को बनाना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर जाली बनाएँगे और 9 फंदे उल्टे। 1, 2, 3, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। धागा अपनी तरफ़ रहे और एक फंदा सीधा। जितने भी फंदे हों, इसी डिज़ाइन को बार बार बनाते जाइए और लास्ट में एक फंदा बचेगा, ये आपका एज स्टिच है, इसे उल्टा बुन लीजिए। तो पहली सिलाई डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड से इस डिज़ाइन की सभी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी बुनी जाएँगी। तो मैं आपको सिर्फ़ सीधी साइड से ही बुन के दिखाऊँगी। तो जैसे देखिए, अब मैं बुन रही हूँ उल्टा उल्टा, ऐसे ही उल्टी साइड से सिलाई को आप बना दीजिए। तो ये देखिए, दूसरी सिलाई को मैंने उल्टा बुन लिया। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और ये जाली वाला दो। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, लपेट कर एक जाली बनाएँगे और नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। अब धागा अपनी तरफ़ रहे और यहाँ तीन फंदे सीधे आएँगे, एक, दो और ये तीन। तो देख लीजिए, एक फंदा बनाया, दो और ये तीन। बार बार इसी डिज़ाइन को अब हम बनाते जाएँगे। देखिए, लपेट कर जाली डालेंगे और नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। धागा अपनी तरफ़ रहे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर से इसी डिज़ाइन को बनाएँगे, लपेट कर जाली डालेंगे और नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। फिर धागा अपनी तरफ़ और तीन फंदे सीधे। तो ऐसे करते हुए आप सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। और लास्ट में देखिए जब आप आओगे तो यहाँ आपके तीन फंदे होंगे। धागा अपनी तरफ़ करके एक और ये दो फंदों को आप सीधा बुन लीजिए और एज स्टिच को उल्टा बनाइए। तो यहाँ पर हमारे डिज़ाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ़ करके इसे उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो उल्टी साइड से चौथी सिलाई बनाने के बाद आप आ जाइए पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई पर देखिए एज स्टिच को बनाइए या उतारिए, फिर धागा पीछे करेंगे। यहाँ हम तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे और नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। धागा अपनी तरफ़ रहे और यहाँ पाँच फंदे सीधे आएँगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ़ कर लेंगे और फिर से design को बनाना है तो लपेट कर जाली डाल देंगे। नौ फंदे उल्टे, फिर पाँच फंदे ये सीधे धागा अपनी तरफ़ करके तो यहाँ और यहाँ दोनों साइड जाली से फंदे बढ़ेंगे और ये जो नौ नौ फंदे हैं ये हमारे उल्टे ही आएँगे। और फ्रेंड्स, इस design को बनाते टाइम आप ध्यान रखिएगा, किसी भी बच्चे के sweater जैकेट पर जब आप design को बनाएँ तो इसमें छः सात फंदे आप sweater जैकेट के हिसाब से कम डाल लीजिए, क्योंकि ये design थोड़ा सा फैलने वाला है। क्योंकि इसमें आप जो भी design पर जिस sweater पर डालोगे थोड़ा सा खुलेगा, जाली पैटर्न है ना, इसलिए। तो ऐसा ना हो कि फंदे आप प्रॉपर डाल लो और फिर बाद में ये खुल के ज़्यादा लूज हो जाए, तो कुछ फंदे आप इसमें कम डालिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ हमने जाले डाल के नौ फंदे बनाए हैं। अब ये हमारे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे सीधे हैं, तो धागा अपनी तरफ करके एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर हमारा नेक्स्ट design बनेगा, लपेट कर जाली डालेंगे और नौ फंदे उल्टे। और जो हम इसमें सिलाई लेंगे वो हम अपनी ऊन के अनुसार लेंगे। बहुत सारी बहनों के यही कमेंट्स होते हैं कि हम सिलाई कितने नंबर की लगाएं, तो सिलाई हमें ऊन के अकॉर्डिंग देखना होता है कि हमारी ऊन मोटी है, पतली है, जैसी भी हो। अब ये वाली है ब्राइलोन की फोर प्लाई वूल है, नॉर्मल होती है ये, तो इसमें मैंने दस नंबर की नीडल यूज की है, देखिएगा। तो ये हमें देखना होता है कि हमारी ऊन कितनी मोटी है, कितनी पतली है, उसी के अनुसार हमें सिलाई लगानी होती है। तो ऐसे करते हुए अब इस सिलाई को हम बना लेते हैं। धागा अपनी तरफ करके पांच सीधे बनाए, लपेट कर जाली डाल देंगे, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ फंदे उल्टे। फिर धागा अपनी तरफ रहेगा, लास्ट में तीन सीधे आएंगे, एक, दो और ये तीन। एज स्टिच को हम उल्टा बुन लेंगे। तो हमारे design की ये पांच सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी उल्टी बनाइए। तो ये देखिए छठी सिलाई को मैंने उल्टा उल्टा बुन लिया। सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे हमारा design बनेगा। पहले फंदे को आप उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन और चार फंदे हमने सीधे बनाए। अब धागा अपनी तरफ करके लपेट कर पहले एक जाली बनाएंगे। अब यहाँ हमारे जो नौ फंदे हैं, एक फंदे को हम दो बार लपेट कर बनाएंगे। तो देखिए इस फंदे को लेंगे, एक बार धागा घुमाया, फिर दोबारा से, यानी दो बार लपेट कर फंदे को उल्टा बुना। फिर नेक्स्ट फंदे को देखिए, एक, दो बार धागा लपेटिए और उल्टा बनाइए। फिर ऐसे लीजिए, एक और ये दो बार लपेट कर फंदे को बना दीजिए। फिर ऐसे लीजिए, एक और ये दो बार लपेटिए। फिर देखिए एक और ये दो बार लपेट लीजिए। फिर से एक और ये दो बार।
फिर से ऐसे नौ फंदे हैं तो इनको हम एक फंदे को दो बार लपेटते हुए बनाएँगे। इसी से हमारा ये कुल्फी टाइप जो design है ये बनेगा। अब देखिए नौ फंदे हमने बना लिए। अब धागा हमारा अपनी तरफ रहे और यहाँ पर हम सात फंदे सीधे बनाएँगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, सेम design को रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ लपेट कर एक जाली डाल लेंगे। इन नौ फंदों को बनाना है। देखिए ऐसे लेंगे, एक बार धागा लपेट दिया, फिर दोबारा लपेट कर इसको उल्टा बुना। फिर से देखिए एक और ये दो बार लपेट कर ऐसे बुनना है। पूरी सिलाई में आपको ऐसे ही करते हुए जाना है। जो ये नौ फंदे हमारे उल्टे हैं, एक फंदे को दो बार धागा लपेट कर बनाना है। ये देखिए ऐसे लिया एक और ये दो बार लपेट कर बना दिया। फिर ये जो हमारे जाली से फंदे बढ़ रहे हैं, धागा अपनी तरफ रहे और सात फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर से हमारा design बनेगा। धागा अपनी तरफ लपेट कर पहले जाली डाल लेंगे, फिर इन नौ फंदों को लपेट कर बनाएंगे। ऐसे करते हुए सिलाई को आप लास्ट तक बना दीजिए। तो ये देखिए सातवीं सिलाई को हमने कंप्लीट कर लिया है। और लास्ट में जब आए तो यहाँ तक के नौ फंदों को लपेट कर बनाया, फिर धागा अपनी तरफ करके ये चार सीधे और एज स्टिच को उल्टा बुना। अब इसकी आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड पर, आठवीं सिलाई पर design हमारा कंप्लीट होगा। तो आठवीं सिलाई को देखिए, पहला फंदा एज स्टिच, उसके बाद एक, दो, तीन, चार और ये जाली वाला पाँच। तो एज स्टिच के बाद हमारे पांच फंदे आए हैं। अब ये जो नौ फंदे हैं इनको हमें खोलना है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। इन नौ फंदों को खोल के ऐसे कर लीजिए। इस वाली सिलाई पर आप इनको एक साथ ले लीजिएगा। अब हमें नौ फंदों का एक फंदा बनाना है। इन नौ फंदों को आप ऐसे कर लीजिएगा और ये देखिए ऐसे करके थोड़ा टाइट बुनते हुए नौ फंदे का एक फंदा बना दीजिए। अब इसमें जो भी हमारे जाली से फंदे बढ़े थे, चार इस साइड बढ़ गए इस वाले पार्ट में, चार इधर बढ़ गए, तो वो हमारे नौ का एक करने से आठ फंदे इसमें घट गए, तो हमारे फंदे बराबर हो जाएंगे आठवीं सिलाई पर। अब देखिए हमने नौ का एक किया, अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये जाली वाला नौ। एक फंदे से यहाँ हमारे नौ हो गए और नौ से हमारा एक हो गया। तो फिर से हमें नौ फंदे खोलने हैं। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब इन नौ फंदों को हम इस वाली सिलाई पर ऐसे करके डाल लेंगे और नौ फंदे का यहाँ थोड़ा टाइट बुनते हुए नौ का हम एक फंदा बनाएँगे। थोड़ा टाइट कर लीजिए, फिर नौ फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। फिर से हम नौ फंदे खोलेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब ये जो नौ फंदे हैं इनको हम ऐसे लेंगे एक सिलाई पर। ये वाली सिलाई इन फंदों में ऐसे करके डाल लेंगे और इन नौ फंदों का हम एक फंदा बनाएँगे। बनाते टाइम इनको ऐसे इकट्ठा करके पकड़िए, इस धागे को टाइट करके लाइए और फिर नौ का एक बनाइए, खींच दीजिए इसे, फिर नौ फंदे बनाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। फिर नौ फंदे खोलिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। इन नौ फंदों को हम इस सिलाई पर ले लेंगे और नौ का एक फंदा ऐसे हम बनाएंगे। देख लीजिए, ऐसे आपने नौ का एक फंदा बुनना है। नौ का एक करने के बाद लास्ट में जब आप आओगे तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छठा हमारा एज स्टिच। तो आठ सिलाइयाँ design की कंप्लीट हो गई। अब हमें बनानी यही आठ सिलाइयाँ हैं, लेकिन जो हमारा ये design बन रहा है इसकी जगह चेंज हो जाएगी। ये वाला जो design है इस जगह पर आ जाएगा और ये जो जाली वाला है वो इस एक फंदे पर आएगा। तो नौवीं सिलाई है, आप ध्यान से देखिएगा। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। तो देखिए एज स्टिच हो गया। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये जाली वाला छह फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ रहे और इस एक फंदे को हम सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर जाली डालेंगे और नौ फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। धागा अपनी तरफ रहे, इस एक फंदे को हम सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ लपेट कर एक जाली बना देंगे और नौ फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। फिर धागा अपनी तरफ़ रहे, एक फंदे को सीधा बनाया। धागा अपनी तरफ़ लपेट कर जाली डालेंगे, नौ फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। अब धागा अपनी तरफ़ रहे और इसे एक फंदे को हम सीधा बनाएँगे। धागा अपनी तरफ़ लपेट कर एक जाली डालेंगे। लास्ट में हमारे छः फंदे हैं, पाँच design के हैं और एक एडजस्टीज है। इन फंदों को हम उल्टा बुन देंगे। तो ये हमारे जो है नौवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई को उल्टी साइड से आप पूरा उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो ये देखिए, दसवीं सिलाई को मैंने उल्टा बुन लिया। ग्यारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। ग्यारहवीं सिलाई पर देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे उल्टे। धागा अपनी तरफ़ करके अब तीन फंदे हम सीधे बनाएँगे। एक, दो और ये तीन। तो देखिए यहाँ धागा अपनी तरफ़ करने से जाली से फंदा बढ़ गया। यहाँ हम इस तरह से धागा अपनी तरफ़ करके लपेट कर जाली बनाएँगे। फिर नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। फिर से इसी design को आप रिपीट कीजिए, धागा अपनी तरफ़ करके तीन फंदे सीधे, फिर लपेट कर जाली डालिए, फिर नौ फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए आप लास्ट तक सिलाई को बना दीजिए। तो ये देखिए ग्यारहवीं सिलाई हमारी पूरी हो गई। अब बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से, इसे आप पूरा उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बारहवीं सिलाई को भी उल्टा उल्टा बुन दिया है। अब आ जाइए इसकी तेरहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। हम वही आठ सिलाइयाँ बना रहे हैं जो हमने यहाँ पर बनाई, सिर्फ हमारे design की जगह चेंज हुई है। तो तेरहवीं सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, उसके बाद एडजस्टीज को मिलाकर दो हो गए, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे उल्टे। धागा अपनी तरफ रहे और पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब हम धागा अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर एक जाली डाल लेंगे, फिर नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। फिर से आप इसी design को बनाइए, धागा अपनी तरफ करके पांच फंदे सीधे, फिर लपेट कर जाली डालिए, नौ फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए लास्ट में यहाँ पांच फंदे बनाने के बाद लपेट कर जाली डालिए और छह फंदे उल्टे। ऐसे करके आप इस सिलाई को बना दीजिए।
तो यहाँ पर देखिए मैंने तेरहवीं सिलाई को कंप्लीट कर दिया है। अब इसकी चौदहवीं सिलाई और उल्टी साइड से रो नंबर फोर्टीन को आप पूरा उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टा बुनते हुए मैंने इसकी रो नंबर फोर्टीन को भी कंप्लीट कर दिया। अब आज ये इसकी रो नंबर फिफ्टीन यानी पंद्रहवीं सिलाई पर, पंद्रहवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये स्टार्टिंग के जो पांच फंदे हैं एज स्टिच के बाद, इन्हें हम दो बार लपेट कर बनाएंगे। देखिए एक और ये दो बार लपेट दिया, फिर फंदा ऐसे लेंगे एक और ये दो बार लपेट कर बनाएंगे। यहाँ हमारा आधा design बनेगा। दो बार लपेट कर हमें फंदे को उल्टा ही बुनना है। तो ये मैंने स्टार्टिंग में पांच फंदे बना लिए। अब धागा अपनी तरफ रहे और सात फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर एक जाली डालेंगे और नौ फंदों को दो बार लपेट कर बनाएंगे। देखिए एक बार हमने लपेटा और दो बार, और फिर इसको हमने बना दिया। फिर से देखिए ऐसे लेंगे एक और ये दो बार लपेट कर बनाया। फिर से लेंगे एक और ये दो बार लपेट कर बनाएंगे। फिर से ऐसे लेंगे और दो बार लपेट कर बनाएंगे। ऐसे करते हुए हमें नौ फंदों को बुनना है। बिल्कुल जैसे हमने नीचे बनाया था सेम हमारा design बन रहा है, सिर्फ इसमें जगह ही चेंज हुई है। तो ये देख लीजिए नौ फंदों को दो बार लपेट कर बनाया। फिर धागा अपनी तरफ रहे, सात फंदे सीधे, फिर यहाँ लपेट कर जाली डाल लेंगे, नौ फंदों को दो बार लपेटते हुए बुनेंगे। बिल्कुल सेम ऐसे ही हम लास्ट तक बुन लेंगे। यहाँ लास्ट में भी लपेट कर जाली डाल देंगे, फिर पांच फंदों को हम दो बार लपेट कर बुनेंगे और एज स्टिच को ऐसे ही नॉर्मल बुनकर सिलाई को बना देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने पंद्रहवीं सिलाई को कंप्लीट कर दिया। सोलहवीं सिलाई और उल्टी साइड पर, इस पर हमारा ये design कंप्लीट होगा। तो देखिए एज स्टिच को आप उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये जो पांच फंदे हमने दो बार लपेट कर बनाए इनको खोल देंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। इन पांच फंदों का हम यहाँ एक फंदा बनाएंगे। ये हमने थोड़ा टाइट करके बुनना है। फिर हम नौ फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। फिर हम नौ फंदों को खोलेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ।
अब इन नौ फंदों का हम एक फंदा बनाएँगे। तो ऐसे करके आप इनको सिलाई पर ले लीजिएगा और इस धागे को आप थोड़ा टाइट कर लीजिए, फिर नौ का एक फंदा बनाइए। ये नौ का हमने एक किया, फिर से आप नौ फंदे उल्टे बनाइए, फिर नौ फंदों को खोलकर नौ का एक कर दीजिए। ऐसे करते हुए हम लास्ट तक सिलाई को बना देंगे। लास्ट में हमारे यहाँ पांच फंदे खोलकर पांच का एक करना है, तो मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सोलह सिलाइयों में हमारा ये design ओवर हो जाता है। इन्हीं सोलह सोलह सिलाइयों को जब आप बार बार रिपीट करेंगी तो आपका बहुत ही शानदार ये कुल्फी टाइप design बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए आपको फिर से वही करना है, पहला फंदा एज स्टिच, दूसरे को आप सीधा बनाइए, लपेट कर जाली डालिए, नौ फंदे उल्टे, धागा अपनी तरफ करके ये फंदा सीधा, यानी आपका जो design है इन फंदों पर नौ फंदे उल्टे हो जाएंगे और यहाँ जो एक एक ये हो गया नौ का एक, इन पे आपकी जाली आ जाएगी। फिर भी आपको कोई दिक्कत होती है तो वीडियो को बैक कर लीजिए। जैसे मैंने पहली सिलाई यहाँ से बुननी बताई, सेम तरीके से आप सिलाइयों को बुनिए और design को रिपीट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये design पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए जुड़े हो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.